विल्कम टू इंग्लिश बाबा चैनल चिल्डन पाँच अपडेट लेके आया हूँ क्लास टैंथ और ट्वेल्थ वाले बच्चों को लिए जो इस बार से अपली केबल हो रहे हैं तो जल्दी से वीडियो को देखते ही लाइक कर दो आई होप आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो पहला अपडेट क्या है एक्जाम विल स्टार्ट इन मेड फैब जी हाँ इस बार सी बीएसी ने सारे काम टाइम पे करने के लिए डिसाइड किया है कि तुम्हारे एक्जाम 15 फरवरी से सी बीएसी इस बार स्टार्ट कर देगी क्यूंकि पिछली बार आपने देखा कि काफी लेट हो गया था बच्चों को परिशानी हुई सी बीएसी को परिशानी हुई टीचर्स को परिशानी हुई दूसरा अपडेट क्या निकल के आ रहा है कि भाई साब इस बार competency-based और application-based question CBSC डालेगा अब competency-based और application-based question क्या है competency-based वो question होते हैं जिसमें बच्चे की actual knowledge check होती है आपने देखा होगा CBSC की जो आपके chapters हैं उनके नीचे कुछ questions दियोते हैं तो उन questions को करना बहुत जरूरी है बच्चे reference book से कर लेते हैं लेकिन वो questions छोड़ देते हैं उनके notes मैंने children description में डाल दिये हैं 9, 10, 11, 12 के लिए वो भी देख लेना इसके बाद जो तीसरा वाला update है वो यह है कि भाईया तुम्हारा नया report card आ रहा है CBSC विचार कर रही है क्योंकि अब तक तुम्हारे जो report card में किवल marks दिखते हैं और grade दिखते हैं हालां कि अभी कोई notification आया नहीं है लेकिन जैसे ही कोई notification आता है मैं सबसे पहले आपके लिए लेके आ जाओंगा इसके बाद जो बचे हुए दो जो दो अपडेट्स है वो हम बात करेंगे इस अपडेट के बाद कोई question कोई सवाल नहीं समझ में आ रहा है तो जस्ट सबसे पहले आपको question का या उस सवाल का photo click करना है उसके बाद उसको upload करना है माँ 60 seconds के अंदर अंदर पूरे question को solve करके आपको पूरा explain करके बता दिया जाएगा कि ये question किस द्रकार पैसे होगा ठीक है तो डाउनलोड कर सकते हैं डाउनलोड करने का link वीडियो को discussion में भी दिया हुआ है और play store से भी डाउनलोड कर सकते हैं तो प्लीज आपसे दुबारा request करूँगा हमारे एक effort के लिए प्लीज एक like दे देना प्लीज एक subscribe कर देना so that आपको हमारे updates मिलते रहें चिलन एक बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के सामने यह आई है कि जो internal choice questions होंगे इस बार वो 33% मिलेंगे यानि कि हर question में आपको choice मिलेगी या तो यह कर दो या वो कर दो तो 33% आपको इस तरह के questions मिलेंगे जिससे आपके जो marks हैं वो आप finally बढ़ जाएंगे यहां पे आपका जो syllabus है that to be completed till 20 December CBSC ने यह कह दिया है कि भईया 20 December तक तुम्हारे जो syllabus है वो complete हो जाना चाहिए ताकि तुम्हारा जो pre-board exam है एक तो होता है board exam pre-board क्या होता है जो board से पहले आपका school conduct कराता है वो भी CBSC चाहता है कि इस बार जल्दी हो ताकि बच्चों को board exams की तयारी के लिए काफी time मिल जाए एक और बड़ी चीज जो बच्चे school miss कर रहे हैं जा नहीं रहे उनके लिए CBSC ने निकाल दिया कि भईया 75% attendance ज़रूरी है